नमस्कार। आप सभी बीए पाठ प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत है। आज हम हमारे पूर्व के व्याख्यान संस्कृति पर आगे चर्चा करने जा रहे हैं। आज के व्याख्यान से पूर्व हमने संस्कृति की के संदर्भ में इसके जो प्रवर्धन के जो सिद्धांत थे, उसके उद्विकासीय सिद्धांत की चर्चा की थी। उसके पश्चात हमने इसके प्रसारवादी सिद्धांत की चर्चा की थी। प्रसारवादी सिद्धांत के अंतर्गत हम ब्रिटिश प्रसारवाद, जर्मन प्रसारवाद की चर्चा पूर्ण रूप से कर चुके हैं और अमेरिकन प्रसारवाद की चर्चा में फ्रेंच बॉस, क्लार्क विस्लर और क्रोबर के विचारों से विचारों से अवगत हो चुके हैं। इसी क्रम में आगे विस्लर ने जब संस्कृतियों के लिए भौतिक क्षेत्रों की बात की, संस्कृति क्षेत्र की बात की, तो विस्लर का मानना था कि अभौतिक संस्कृति के तत्व कुछ दूरी तय करने पर धुंधले पड़ने लगते हैं तथा विभिन्न स्थानों के पर्यावरण के अनुसार उन तत्वों में मिल जाते हैं, जो उसकी विशेषता नहीं है। प्रत्येक संस्कृति क्षेत्र में वितरण का एक केंद्र बिंदु तय किया जा सकता है तथा उस संस्कृति क्षेत्र की सीमाएँ निर्धारित की जा सकती है। सीमा पर पहुंचकर ये तत्व हल्के पड़ जाते हैं और उनमें विदेशी संस्कृति अर्थात दूसरी संस्कृति की विशेषताएँ आ जाती हैं। संस्कृति के प्रसार में पहाड़ व समुद्र बाधाएँ हैं, फिर भी संस्कृति का प्रसार होता रहता है। जहाँ पर दो संस्कृति क्षेत्र मिलते हैं उसे सीमांत संस्कृति क्षेत्र भी कहते हैं, जिस पर दोनों क्षेत्रों की विशेषताएँ, दोनों संस्कृतियों की विशेषताएँ देखने को मिलती हैं। अर्थात सीमांत संस्कृति क्षेत्र की अवधारणा विस्लर ने दी थी। यह परीक्षा के दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। साथ ही यहाँ विस्लर कहते हैं कि संस्कृति के अभौतिक पक्ष कुछ दूरी तय करने के बाद धुंधले पड़ जाते हैं, परंतु प्रत्येक संस्कृति में जो क्षेत्र का जो वितरण का एक केंद्र बिंदु तय किया जा सकता है, जहाँ पर उस संस्कृति की पूर्ण रूप से प्रधानता होती है। इसके पश्चात उस क्षेत्र से जैसे जैसे हम आगे जाते हैं, उस संस्कृति के तत्वों हल्के पड़ते चले जाते हैं, अर्थात धुंधले होते चले जाते हैं और एक स्थान पर आके वह जो दूसरी संस्कृति के तत्वों की विशेषताएँ भी उसमें देखने को मिल जाती हैं। विस्लर का मानना है कि समुद्र और पहाड़ जैसे भौगोलिक तत्व संस्कृति के प्रसार में बाधा बनते हैं और जहाँ पर दो संस्कृतियों के तत्व मिलते हैं, उसे विस्लर ने सीमांत संस्कृति क्षेत्र कहा है और ऐसे सीमांत संस्कृति क्षेत्र में दोनों ही संस्कृतियों की विशेषताएँ देखने को मिलती हैं। अब यहाँ पर आके अपना संस्कृति का जो अमेरिकन प्रसारवाद की जो अवधारणा थी वो पूर्ण होती है। इसके पश्चात एक बहुत महत्वपूर्ण अवधारणा हमारे पाठ्यक्रम में है, वह है पर संस्कृति ग्रहण। कभी-कभी एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के बहुसंख्यक तत्व एवं संस्कृति तत्वों समूहों को ग्रहण कर लेती है अथवा पूर्ण संस्कृति द्वारा दूसरी संस्कृति के प्रभाव के कारण जीवन के संपूर्ण तरीकों को ग्रहण कर लिया जाता है। इस विधि को पर संस्कृति ग्रहण कहा जाता है। अर्थात पर संस्कृति ग्रहण एक प्रक्रिया है और यह प्रक्रिया दो संस्कृतियों के ग्रहण करने की प्रक्रिया को दर्शाती है। अर्थात जब एक पूर्ण संस्कृति द्वारा दूसरी संस्कृति के प्रभाव के कारण जीवन के संपूर्ण तरीकों को ग्रहण कर लिया जाता है तो इस विधि को पर संस्कृति ग्रहण कहा जाता है। श्यामाचरण दुबे जो भारत के सामाजिक मानवशास्त्री थे, उनके अनुसार दो संस्कृतियों के संपर्क की स्थिति में यदि एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के तत्वों को अपनी इच्छा से अथवा किसी दबाव से ग्रहण करे तो इस प्रक्रिया को संस्कृति ग्रहण कहा जाता है। अर्थात श्यामाचरण दुबे भी पर संस्कृति ग्रहण की परिभाषा को रखते हैं। उनके अनुसार दो संस्कृतियों के संपर्क की स्थिति में यदि एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के तत्वों को अपनी इच्छा से या किसी दबाव से ग्रहण करे तो इस प्रक्रिया को पर संस्कृति ग्रहण कहा जाएगा। अर्थात पर संस्कृति ग्रहण स्वेच्छा अथवा दबाव दोनों ही प्रकार से हो सकने वाली एक प्रक्रिया है।
पर संस्कृति ग्रहण के लिए जो आवश्यक दशाएँ हैं, अब हम उनकी चर्चा करेंगे। पहली, एक संस्कृति अपने को श्रेष्ठ समझती है, दूसरे को हीन, जिसमें हीनता का भाव एक समूह में पनप जाता है। अर्थात एक संस्कृति अपने को श्रेष्ठ समझे और दूसरे को हीन, इससे हीनता का भाव एक समूह में पनपता है। दूसरा, जिस सांस्कृतिक समूह में, जिस सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में समूह ने जीना सीखा है वही नष्ट हो जाता है, तो वह समूह अपने जीवन में रुचि लेना छोड़ देता है। अर्थात पर संस्कृति ग्रहण के लिए दो आवश्यक दशाएँ हैं। इसमें पहली दशा कि जब भी दो संस्कृतियों में से एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के तत्वों को आत्मसात करती है या पूर्ण रूप से ग्रहण करती है, तो ऐसी परिस्थिति में एक संस्कृति श्रेष्ठ होती है और दूसरी संस्कृति हीन होती है और हीनता का भावना उस समूह में पनप जाती है, इसलिए वह दूसरी संस्कृति के समस्त तत्वों को ग्रहण करता है। इसी प्रकार जिस सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में समूह ने जीवन सीखा है वही नष्ट हो जाता है, तो वह समूह अपने जीवन में रुचि लेना भी छोड़ देता है। अब संस्कृति के जो दृष्टिकोण हैं उनकी हम चर्चा करेंगे। संस्कृति का जो प्रक्रियात्मक दृष्टिकोण है, फंक्शनल अप्रोच है, उस अप्रोच में मेलनोस्की नामक समाजशास्त्री का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। मेलनोस्की कहते हैं कि संस्कृति एक साधन है, इसके द्वारा मानव अपने शारीरिक और मानसिक और अंतिम रूप से बौद्धिक अस्तित्व को बनाए रखने में सफल होता है। अर्थात संस्कृति मनुष्य के शारीरिक, मानसिक अस्तित्व को बनाए रखने वाले साधनों की समग्रता का नाम है। आपने मानव की सात आधारभूत प्राणीशास्त्रीय आवश्यकताएँ भी बताई हैं। अर्थात मैं संस्कृति का प्रकारात्मक दृष्टिकोण संस्कृति को मानव की सामाजिक, मानसिक, शारीरिक और बौद्धिक अस्तित्व को बनाए रखने में महत्वपूर्ण मानता है। अर्थात संस्कृति मनुष्य के शारीरिक एवं मानसिक अस्तित्व को बनाए वाले साधनों की पूर्ण समग्रता का नाम है। इसी क्रम में मेलनोस्की उन सात आधारभूत प्राणीशास्त्रीय आवश्यकताओं की बात करते हैं जो संस्कृति के माध्यम से पूर्ण होती है। इसके अंतर्गत प्रथम स्तर पर मेलनोस्की कहते हैं कि शरीर पोषक का काम संस्कृति करती है, अर्थात संस्कृति के की परिवार नामक इकाई मनुष्य के के लिए पोषण का काम करती है, अर्थात एक बच्चे को जन्म से पोषण की प्राप्ति उसके परिवार के माध्यम से होती है। दूसरा, उत्पादक। प्रत्येक संस्कृति के अंतर्गत उत्पादक तत्वों को महत्ता दी गई है। यह उत्पादक तत्व उस परिवार के मुखिया के माध्यम से पूर्ण होते हैं, अर्थात उत्पादन का काम भी संस्कृति करती है। तीसरा है शारीरिक आराम, अर्थात एक परिवार की अवधारणा के अंतर्गत संस्कृति के माध्यम से एक परिवार का निर्माण होता है और एक परिवार एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत रहने वाली व्यक्तियों का, नातेदारों का समूह होता है और परिवार के माध्यम से व्यक्ति को शारीरिक आराम भी प्राप्त होता है। सुरक्षा, संस्कृति व्यक्ति को सामाजिक, सांस्कृतिक एवं मानसिक रूप से सुरक्षा भी प्रदान करती है और सुरक्षा प्रदान करने के लिए संस्कृति, परिवार, धर्म आदि तत्वों को अपनाती है। इसके पश्चात मेलनॉस्की जो पांचवी आवश्यकता बताते हैं संस्कृति की, वह है गति, छठी के अंदर वृद्धि और सातवीं के अंदर स्वास्थ्य। अर्थात विवाह जैसी संस्था के माध्यम से संस्कृति गति, वृद्धि और स्वास्थ्य तीनों दृष्टिकोणों को पूर्ण करती है। इसीलिए संस्कृति का जो प्रकार्यवादी दृष्टिकोण है उसमें मेलिनोव्स्की स्पष्ट रूप से कहते हैं कि संस्कृति मानव की सामाजिक, सांस्कृतिक, शारीरिक और बौद्धिक अस्मिता को बनाए रखने का काम करती है। संस्कृति का जो अब मेलिनोव्स्की कहते हैं कि ये जो विभिन्न संस्कृति तत्व संयुक्त रूप से रहकर इन सात आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, अर्थात संस्कृति के अंतर्गत विभिन्न तत्व होते हैं और वे सब मिलकर इन सात आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं तथा प्रत्येक समाज में इन सांस्कृतिक तत्वों के प्रकार तथा स्वरूप भिन्न भिन्न होते हैं। इसी कारण प्रत्येक समाज का सांस्कृतिक ढांचा भी अलग अलग होता है। अर्थात किसी भी समाज के सांस्कृतिक तत्व उस समाज के सांस्कृतिक ढांचे को भी निर्मित करते हैं। रेडक्लिफ ब्राउन ने भी सांस्कृतिक तत्वों के कार्यों पर अत्यधिक बल दिया है, लेकिन ये सांस्कृतिक तत्वों के कार्य व्यक्ति के अस्तित्व का को महत्वपूर्ण न मानकर समाज के अस्मिता को महत्ता प्रदान करते हैं। अर्थात रेडक्लिफ ब्राउन भी संस्कृति के प्रकार्यवादी दृष्टिकोण के पक्षधर हैं और संस्कृति की व्याख्या प्रकार्यवादी तत्वों के अंतर्गत करते हैं। परंतु ये मेलनो रेडक्लिफ ब्राउन सांस्कृतिक तत्वों के कार्य व्यक्ति के अस्तित्व को महत्वपूर्ण न मानकर समाज के अस्तित्व को महत्ता प्रदान करते हैं। अर्थात रेडक्लिफ ब्राउन का जो दृष्टिकोण है वह सामाजिक ज़्यादा है, मेलनोस्की का जो दृष्टिकोण है वह सांस्कृतिक व्यक्तिवादी ज़्यादा है। यहाँ पर आके हमारा जो संस्कृति की जो अवधारणा है वह अवधारणा पूर्ण होती है और हमारे जो सेकंड पुस्तक में जो संस्कृति की अवधारणा है वह आदिम समाजों के अंतर्गत अध्ययन करने के लिए रखी गई है। इसके अंतर्गत संस्कृति का अर्थ, संस्कृति की परिभाषा, संस्कृति की विशेषताएँ और संस्कृति तत्वों के संस्कृत सांस्कृतिक तत्वों की बात तो हम जो हमारी प्रथम पुस्तक है उसमें जो पाठ्यक्रम है उसके अनुरूप ही है, परंतु इस पुस्तक में जो संस्कृति का जो विस्तार है वह संस्कृति प्रवर्धन के सिद्धांत के माध्यम से है। इसी प्रकार संस्कृति का जो प्रकार्यवादी दृष्टिकोण है वह भी इसके अंतर्गत रखा गया है। संस्कृति प्रवर्धन के सिद्धांतों में दो सिद्धांत महत्वपूर्ण रूप से अध्ययन में शामिल किए जाते हैं। पहला जो है वह है उद्विकासीय प्रवर्धन का सिद्धांत और दूसरा है प्रसारवादी प्रवर्धन का सिद्धांत। प्रसारवादी प्रवर्धन के अंतर्गत तीन धाराएँ हैं, ब्रिटिश प्रसारवादियों की, दूसरी है जर्मन प्रसारवादियों की और तीसरी है अमेरिकन प्रसारवादियों की। इन सभी ने संस्कृति के प्रसार को अपने अपने दृष्टिकोणों से स्पष्ट करने का प्रयास किया है और अंत में संस्कृति का प्रकार्यवादी दृष्टिकोण और परसंस्कृति ग्रहण की अवधारणा। संस्कृति का प्रकार्यवादी दृष्टिकोण मेलनोस्की और रेडक्लिफ ब्राउन ने रखा है। मेलनोस्की संस्कृति के माध्यम से मानव जीवन की सात आवश्यकताओं पर प्रकाश डालते हैं। वहीं रेडक्लिफ ब्राउन संस्कृति को सामाजिक आवश्यकता, सामाजिकता के लिए, सामाजिक अस्तित्व के लिए महत्ता प्रदान करने की बात करते हैं। अब हमारा जो पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम में इकाई तीन के अंतर्गत दो महत्वपूर्ण अवधारणाएँ रह जाती हैं। पहली अवधारणा है जादू और दूसरी अवधारणा है धर्म, अर्थात आदिम समाजों में जादू और धर्म के संबंध में जो चर्चा है वह चर्चा हम अगले व्याख्यान में करेंगे। और इस व्याख्यान में संस्कृति के संदर्भ में यदि कोई प्रश्न रह जाता है तो महाविद्यालय आठ तारीख के पश्चात खुल रहे हैं। उसके पश्चात हम कक्षाओं में भी इस संबंध में जो परेशानियाँ आ रही हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। धन्यवाद।